उपाद्यक्ष महोदै वित्त मंतरी को देश की आर्थिक स्थिती और निर्धन्त के संबंद में जितनी जानकारी प्राप्त होती है उतनी किसी अन्य मंतरी को संबाव नहीं होती बजट बनाते समय वैसे तो बजट में आयव्याय का ब्यारा होता ही है देकिन मोल रूप में देश की आर्थिक नीतियों में किस प्रकार का परिवर्तन है तथा किस मार्ग पर वह देश को चलाना चाहते हैं सरकार का लक्ष क्या है इन सब नीतियों का बजट में विवरण होता है अमारे वित्मंत्री चाहे जिस पद पर भी रहे हो चाहे वे मुख्यमंत्री रहे हो या केंद्री सरकार में रहे हो उन्होंने शानदार काम किया जिस समय उन्होंने बजट प्रस्तूत किया उस समय देश की और विशेश रूप से गरीबों को उनसे बहुत सी आशाय ही देश में लगभग 6 लाक गाव है उनमें जो बेरोजगारी है गरीबी है उसके संबंद में देश की जनता को उनसे बड़ी आशाय थी और जनता देखना चाहती थी कि इस आउसर पर सरकारी नीतियों के द्वारा देश को वे क्या मार्ग ड़शन देना चाहते हैं इस द्रिष्टी से तीन मात्वपून बाते इस समय देश के सामने थी देश का आर्थिक विकास तेजी से हो अधिक लोगों को काम मिल सके और मुल्यों में स्थिर्टा आए जहां तक इन तीन देश्यों का संबंद है हमने देखा कि उसे और कुछ प्रैत्न हुए हैं विशेश रूप से गरीबी अटाओ के संबंद में इस देश में जो चर्चा चल रही है इस बजट में कुछ सीमा तक उसका उलेख मिलता है क्योंकि जितने भी प्रत्यक्ष कर लगे हैं वे ज़्यादा तर धनी लोगों पर है और विशेश रूप से सहर के लोगों पर लगाए हैं इस तरह से जो एक प्रकार की आर्थिक असमानता अमारे देश में चल रही हैं उसको दूर करने का प्रयत्न अवश्य किया गया है लगभक पांच दसक पुर्व जब हमारा देश वतंत्र हुआ था उस समय देश में जितने सरकारी करमचारी थे वे ऐसा समझ बैठे थे कि अब देश में जिस तरह से अंग्रेजों का प्रशासन चल रहा था उस तरह से काम नहीं चलेगा क्योंकि कांग्रेज के जो नए लोग आये थे जो मंत्री बने थे वे लोग धन के मामलेज में त्यागी आदमी है धन से उनको मोह नहीं है लेकिन बाद में उन्होंने देखा कि अमारे मंत्री लोग भी उसी तरह से शानदार जीवन पसंद करने लग गए है जिस तरह से अंग्रेज करते थे जिस समय उन्होंने बजट प्रस्तूत किया उस समय देश की और विशेश रूप से दरीबों को उनसे बहुत सी आशाय थी देश में लगबक पांच लाख गाओं है उनमें जो बेरोजगारी है गरीबी है उसके संबंद में देश की जनता को उनसे बड़ी आशाय थी जनता देखना चाती थी कि इस अवसर पर सरकारी नितियों के द्वारा देश को वे क्या मार्ग दर्शन देना चाते हैं